अध्धाय तीन उन दिनों में युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला आकर यहूदिया के जंगल में ये प्रचार करने लगा मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकाट आ गया है ये वही है जिसकी चर्चा यशा यह भविश्य द्वक्ता के द्वारा की गई थी कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभू का मार्ग तयार करो उसकी सडकें सीधी करो ये युहन्ना उंट के रोम का वस्त्र पहने था और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे हुए था उसका भोजन टिड्डियां और बनमधु था तब यरूशलेम के और सारे यहूदिया के और यर्दन के आसपास के सारे देश के लोग उसके पास निकलाए और अपने अपने पापों को मानकर यर्दन नदी में उससे बबतिस्मा लिया जब उसने बहुतेरे फरीसियों और सदूकियों को बबतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा की हे साप के बच्चो तुम्हें किस ने जता दिया के आने वाले क्रोध से भागो मन फिराओ के योग के फल लाओ अपने अपने मन में ये ना सोचो की हमारा पिता इब्राहीम है क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ परमेश्वर इन पत्थरों से इब्राहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है अब कुलहडा पेडों की जड़ पर रखा हुआ है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराओ का बप्तिस्मा देता हूँ परंतु जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे अधिक शक्तिशाली है मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बप्तिस्मा देगा उसका सूप उसके हाथ में है वो अपना खलिहान अच्छी रीती से साफ करेगा और अपने ग्यहों को तो खत्ते में कठा करेगा परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं उस समय येशु गलील से यर्दन के किनारे पर युहन्ना के पास उससे बप्तिस्मा लेने आया परंतु युहन्ना ये कहकर उसे लोखने लगा कि मुझे तेरी हाथ से बप्तिस्मा लेने की आवशक्ता है और तु मेरी पास आया है येशु ने उसको ये उत्तर दिया अभी तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रीती से सबधार्मिक्ता को पूरा करना उचित है उसने उनकी बात मान ली और येशु बप्तिस्मा लेकर तुरंत पानी से उपर आया और देखो उसके लिए आगाश खुल गया और उसने परमेश्वर के आत्मा को कबूतर की नाई उतरते और अपने उपर आते देखा और ये आगाश्वानी हुई ये बेरा प्रेपुत्र जिस्से में अध्यंत प्रसन्यों लिए इसने उसमाई इसमा अगाश्वानी को कि रिया गरते फिंगी ये बेरा को स्क्वड़र के बेराते हुआ स्भावर के तुर अभानी हुआ गया खुल पिरा इस उस्क्व़र के आते हुआ खुल